हिमाचल प्रदेश इस वक्त की बड़ी खबरें। हिमाचल प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय हमीरपुर ने पुनर्मूल्यांकन, पुनः जांच और उत्तर पुस्तिका की फोटोकॉपी प्राप्त करने के लिए आवेदन मांगे हैं। मई 2022 की परीक्षा में बैठे अभ्यर्थी इसके लिए 9 जनवरी तक आवेदन कर सकते हैं। जो अभ्यर्थी पुनर्मूल्यांकन करवाना चाहते हैं वे ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। किन्नौर जिले की नाको झील में हंगरंग वैली के युवा आइस स्केटिंग की बारीकियां सीखेंगे। बर्फ से जमी झील पर आइस स्केटिंग प्रशिक्षण शिविर का आगाज बुधवार को हुआ। शिविर में पूह खंड की हंगरंग वैली के 20 युवक युवतियां आइस स्केटिंग के गुर सीख रहे हैं। अभी अभी एक बैठक ली गई है जिसमें ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर बड़े अपडेट्स जो हैं वो सामने आए हैं। सरकार जो है वो अपनी पहली ही कैबिनेट मीटिंग में अपने जो पुराने कर्मचारी है जो OPS की लगातार मांग कर रहे हैं, इनको OPS देने वाली है। सरकार का कहना है कि वो एक नया मॉडल लाएगी और इसी मॉडल के अनुसार जो है वो कर्मचारियों को OPS दी जाएगी। ये एक इतना बढ़िया मॉडल होगा कि जिसके अनुसार कर्मचारियों को OPS मिलने वाली है, बाकी राज्य सरकारें भी OPS के लिए इस मॉडल को फॉलो करेंगी। सरकार को OPS देने के लिए नया फार्मूला क्या होगा और नया मॉडल क्या होगा, ये बात जानने के लिए हमें पहली कैबिनेट मीटिंग का इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन ये तो क्लियर हो रहा है कि सरकार कहीं ना कहीं पहली कैबिनेट मीटिंग में ही OPS के लिए घोषणा करेगी। NTT भर्तियों की बात करें तो NTT भर्तियां भी जल्द ही शुरू होंगी। ड्राफ्ट कैबिनेट में आएगा और कैबिनेट के अप्रूवल के बाद NTT भर्तियां शुरू होंगी। रिव्यू कमेटी की रिपोर्ट के बाद जो मल्टी टास्क वर्कर भर्ती हैं, जो इनके इंटरव्यू रुके पड़े हैं, ज्वाइनिंग रुकी पड़ी है, ये भर्ती प्रक्रिया भी स्पीड अप हो जाएगी। आप लोग सीआरपीएफ में आवेदन कर सकते हैं। 1400 से ज़्यादा वैकेंसीज भरी जाएंगी। हेड कांस्टेबल, मिनिस्ट्रियल और स्टेनो की वैकेंसी यहाँ भरी जाएंगी। क्वालिफिकेशन प्लस टू पास रखी गई है। आपको कंप्यूटर का भी अच्छा नॉलेज होना चाहिए। तो इन वैकेंसी के डिटेल वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो वीडियो को जरूर चेक करें। हिमाचल से जुड़ी हर खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।